देश की और इंडिविजुअल्स की बहुत बड़ी जरूरत है, बिलीफ्स ऑफ Business, और उसके ऊपर हम, अ, एक, अ, उसके ऊपर हम क्लैरिटी लाए और किस तरह से हम Business के बिलीफ्स को समझ के अपने Business को ग्रो कर सकते हैं। तो सबको मेरा बहुत बहुत नमस्कार। और ये जो, अ, हमें 60 मिनट मिलेंगे, तो शाहरुख खान के जैसे 70 मिनट थे तो हमारे ये 60 मिनट है, और इसमें जरूर हम ऐसा कुछ कर पाएंगे कि हम अपने आप को बदलेंगे। और जब बिलीफ्स बदलेंगे तो आप बदलेंगे। आपके बदलने का मतलब केवल यही है कि बिलीफ्स बदल गए। अगर आप नहीं बदल रहे हैं तो समझिए आपके बिलीफ्स नहीं बदल रहे। आपकी लाइफ का जो आउटकम है वो आपके केवल केवल बिलीफ्स है, और इन बिलीफ्स को बदलकर आप अपनी लाइफ को बदल सकते हैं। तो मैंने एक छोटा सा पीपीटी भी बनाया है, और जब सचिन ने, जी ने मुझे ये, अ, कार्य सौंपा तो उसके बाद मैंने थोड़ी सी अपन ये रिसर्च करी इसके ऊपर और थोड़ी सी मैंने मेहनत किया, और मैं आपके सामने बिल्कुल एकदम व्यवहारिक एग्जाम्पल्स लेके आऊंगा, अ, ताकि सब लोग उनको एक्सेप्ट भी कर सके, और मैं कोशिश करूंगा कि ज्यादा से ज्यादा मैं आपके साथ इंटरेक्शन भी करूं, और ताकि उन चीजों को जिनके, जिनको हम डिस्कस कर रहे हैं उसके बारे में हम केवल नॉलेज तक सीमित नहीं रहे। देखो, नॉलेज एक विस्फोटक बम है और वो पड़ा रहेगा तो उसका कोई फायदा नहीं है। नॉलेज, मुझे स्वास्थ्य का नॉलेज है लेकिन मैं उसका एप्लीकेशन नहीं करता, मुझे उसकी अंडरस्टैंडिंग नहीं है, कोई फायदा नहीं है। इसी तरह बहुत सारी चीजों के बारे में हमको नॉलेज होती है, समझ नहीं होती है। सपोज हमको, अ, किसी धार्मिक बुक का एक एक श्लोक याद हो, एक एक उसका हमको एक एक शब्द याद हो, लेकिन हम उसका कुछ भी अपने जीवन में नहीं उतारते हैं तो वो केवल gyan है। तो gyan एक पोटेंशियल पावर है, उसके अंदर क्षमता है हमारे जीवन को बदलने की, लेकिन अगर हम उसको अप्लाई करेंगे नहीं करेंगे तो कुछ नहीं होगा। तो मैंने एक छोटा सा पीपीटी आपके साथ मैं शेयर कर रहा हूँ। अम, अच्छा, thank you so much, आपने मुझे ये शेयरिंग दिया हुआ है, अमेजिंग। और बीच-बीच में सचिन जी को मैं हेल्प लेता रहूंगा, और आशीष जी मेरे बहुत पुराने छोटे भाई है, बहुत अच्छे दोस्त है, तो आपकी मैं मदद लेता रहूंगा बीच-बीच में। तो Sachin ji, beliefs of Business जब हमने डिसाइड किया, तो जब बिलीफ्स ऑफ Business की बात करते हैं तो क्या आता है दिमाग में सबसे पहले?
बेसलाइन, मुझे लगता है कि बेसलाइंस क्या होनी चाहिए Business की, फाउंडेशंस क्या होनी चाहिए, बिलीफ्स क्या होने चाहिए, राइट?
जी, तो मैंने इसमें, अ, अ, हनुमान जी की मदद ली है, शिव अवतार है, ठीक है, और हनुमान जी की मदद ली है तो वो तो बेड़ा पार जरूर करेंगे, राइट। तो, अ, एक ऐसा मैसेज हनुमान जी के इस, अम, अ, इनका जो चरित्र है उससे हम लेंगे कि अगर उस मैसेज को हम अपने जीवन में उतारेंगे तो सचिन जी मेरा वादा है कि आज इस, अ, सेशन के बाद में हम जरूर अपने जीवन के बारे में नए तरीके से सोचेंगे।
तो इसकी जरूरत क्या है उसको देख लेते हैं। तो एक तो सबसे पहले क्या होता है कि बिजनेस के बारे में बहुत सारी मिथ्स होते हैं कि इसके लिए बहुत एक्सपीरियंस चाहिए, इसके लिए बहुत सारा पैसा चाहिए, इसके लिए बहुत एक्सेप्शनल हुनर चाहिए आशीष जी जैसा। तो ये सब मिथ्स है। इसके लिए जो बहुत सालों से कर रहा है वही हो, वही, वही हो, इसमें कामयाब हो सकता है। तो ये एक डेटा है कि 77% of ventures capitalist think that Indian startup lack innovation. 77% लोग, 77% लोग ये सोचते हैं कि इंडियन स्टार्टअप्स में इनोवेशन की जरूरत कमी है। इनोवेशन का मतलब कुछ नया नहीं सोचते, वो जिस ट्रैप में है उसी तरह से ही, एक बहुत पुराना एक बिजनेस है तो वही टेबल चेयर, वही काम करने का तरीका, वही सोचने का तरीका, और मोर और लेस फिर हम एक उसी एक स्पेसिफिक जो हमारा रेवेन्यू है उसके आसपास ही गोल गोल घूमते रहते हैं। और उसको मैं कहता हूं सक्सेस आपकी ज्यादा से ज्यादा इंक्रीमेंटल हो सकती है, 8% 10%। बट जो ये, जो ट्रांसफॉर्मेशन जिसको हम कहते हैं, ट्रांसफॉर्मेशन हम तब कहते हैं जब हमारा एक ऑर्बिट शिफ्ट हो जाए। जब आप ये कहे कि जी पहले तो ये पर्सन करीब 10 करोड़ का बिजनेस करते थे, लेकिन अब ये 100 करोड़ पर पहुंच गए, और पहले ये कहीं नहीं थे, हम जानते हैं ये कुछ नहीं करते थे, और अब देखिए ये इतने बड़े बिजनेसमैन हैं, उसको हम कहते हैं transformation. IBM Institute of Business Value found that 91% of startups fail within the first 5 years. ऐसा एक डेटा है कि पहले 5 साल में ही बहुत सारे बिजनेस फेल होते हैं और उसका एक कारण होता है लैक ऑफ इनोवेशन। उसमें ब्रेक थ्रूज नहीं होते, क्योंकि जब वो सफलता नहीं मिलेगी तो फिर उनको पता ही नहीं चलेगा किस किस चीज की जरूरत थी, क्या हमारी रिक्वायरमेंट्स थी और बिजनेस फेल क्या हुआ। और फिर ये भी डेटा मैं कहता हूं ज्यादा हेल्दी है, अदरवाइज 5 साल में तो करीब करीब 5% ही बचते हैं, तो 91% फेल हो जाते हैं। एंड उसका एक कारण हो सकता है नॉलेज, स्किल्स और बिहेवियर्स। एक उसका कारण है सबोटेजिंग, लिमिटिंग बिलीफ्स। सबोटेजिंग का मतलब होता है कि ऐसा एक यकीन कि जो हमको बर्बाद कर रहा हो, और लिमिटिंग बिलीफ्स का मतलब है कि हमारा एक ऐसा सोच और कॉन्सेप्ट जो हमको सीमित करता हो, जिसने हमको बांध के रख दिया हो। तो इनके लिए अब हम ये देखते हैं कि कुछ हमारे आने इसी पिछले 8-10 साल में, 15 साल में, और जो हमारे बहुत पुराने लोग थे उनमें क्या फर्क आया है।
देखिए, मुकेश अंबानी जी का सात लाख अठारह हजार करोड़ का टर्नओवर है, ठीक है, और ये नंबर वन पर है पिछले दस साल से। और जो इनको सेकंड स्पॉट पर है वो है Adani, 6.5 lakh at second spot. इसमें एक मजेदारी बात यह है कि इंडिया में जो टोटल बिजनेस का जो रेवेन्यू है वो करीब आप 10 से 15 लोगों के बीच में देख सकते हैं, और सारी दुनिया में अगर देखेंगे तो 2200-2300 लोगों के पास ही दुनिया का सबसे जो मेन कैपिटल है उन, उनके, उनके बरा-, बराबर आता है वो। एक डेटा है कि इंडिया में अभी एक अच्छी चीज है कि 1000 से ज्यादा लोग हैं जिनका 1000 करोड़ से ज्यादा बिजनेस है। हम पहले हमारे पास गिनी चुनी हिंदुस्तान लीवर कुछ ऐसी कंपनियां थी जिनको हम सोचते, सोच कहते कि ये 1000 से ज्यादा करोड़ का बिजनेस करती है, लेकिन अब 1000 से ज्यादा लोग हैं। अगर आप देखें तो इसमें पॉजिटिव ये है कि पहले तो ये डेटा बहुत कम था, और अगर आप देखें तो एक, अ, 135 करोड़ में से 1000 लोग हैं जिनके पास 1000 करोड़ का बिजनेस है। लेकिन इसके नीचे एक बहुत ही, अ, अच्छी न्यूज है कि एक 38 साल का लड़का, केवल 38 साल का लड़का बाईजू, उनका नेटवर्थ एक हज-, तेरह हजार छह सौ बीस करोड़ का है। और इन्होंने शुरू कब किया? 2015 में। केवल नया नया बिल्कुल ताजा ताजा हमारे जो नए जो, जो बिजनेसमैन है। और Vijay Shekhar Sharma, founder and CEO of Paytm, ये कितने पुरानी स्टोरीज है। ये, ये हैं वो इनोवेशंस। अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे मैं आपको इन्वॉल्व करूंगा आशीष जी को, सचिन जी को, और कोई भी मुझे बोल सकते हैं जो पिछले जिनको 2000 से अभी तक हम जानते हैं जो ब्रेक थ्रू इनोवेशंस हुए हैं, जैसे रितेश अग्रवाल कह सकते हैं, फ्लिपकार्ट बोल सकते हैं, जो बिल्कुल एकदम अभी मॉडर्न इनोवेशंस हैं और जिन्होंने पुराने तौर तरीके को बिल्कुल आउटलाइन कर दिया। आ-, आशीष जी को, को, को मैं जानता हूं, बहुत क्लोजली जानता हूं कि कुछ, अ, महीने और साल पहले, अ, जब वो डिजिटल मार्केटिंग सिखाते थे तो उनका बेस बहुत छोटा था, अ, और उनको वो बहुत एक लिमिटेड फील्ड में काम करते थे। और अभी देखिए, देखते देखते उनका बेस बहुत बहुत बढ़ गया, उनकी, अ, सब्सक्राइबर्स बहुत बढ़ गए, उनका बिजनेस मल्टीपल टाइम्स बढ़ गया। तो ये वो न्यू बिलीफ्स है, न्यू इनोवेशंस है जो आप पहले को केवल आपको बंधे रहते हैं तो आप वहीं पड़ जाएंगे। जैसे मैं एक एग्जांपल दूंगा, क्योंकि सिंस मैं काउंसलिंग करता हूं, लोगों से जुड़ा रहता हूं, तो मेरे पास रियल टाइम एग्जांपल्स होते हैं।
एक आ, महिला है दिल्ली में, एक एमएलए की रिलेटिव है, वो कहते हैं कि मेरे बिजनेस का जो स्टार्टअप, तो मैं नहीं बोलूंगा पुराना बिजनेस है उनका, लेकिन उनका करीब पांच से दस करोड़ का का टर्नओवर है। बोलते हैं जी जो वो गुड़गांव में है वहां पे मानेसर में तो मुझे पता ही नहीं चलता, मुझे मुझे वो सुनते ही नहीं है जो मेरे एम्प्लॉयज है। और कब और कभी वो ऐसा थ्रेट करते हैं कि बिजनेस मेरा खर, खर, डैमेज कर देंगे, नीचे आ जाएगा। तो ये क्या है कि आपको अपने बिजनेस के बारे में समझ नहीं है, आपको अपने बिजनेस के बारे में कंट्रोल नहीं है, कोई और चला रहा है। एक मुझे अभी रिसेंटली एक स्टोरी समझ में आती है, एक हमारे फरीदाबाद में ही एक स्कूल है, पहले वो जीडी गोयनका के नाम से हो, होते थे। अभी 45 सीआर की प्रॉपर्टी में जो जो वहां पे लोग जो पढ़ रहे हैं वो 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 इतने कम है कि वो ना वो, कि उस 45 सीआर की प्रॉपर्टी को वो बिल्कुल जस्टिफाई नहीं करते। तो उसका कारण क्या है? ओनली ओनली बिलीफ्स। और मैं आपके साथ आज एक स्टोरी शेयर करूंगा 1995 की सूरत की एक ट्रांसफॉर्मेशन है, और ये एक म्युनिसिपल कमिश्नर है एस आर राव। और जब हम ये ट्रांसफॉर्मेशन की बात करते हैं, बिलीफ्स बदलने की बात करते हैं, तो मैं जैसे आशीष जी को कहूं कि आशीष जी ऐसा आप क्या करेंगे कि पुलिस बिल्कुल ईमानदार हो जाए, ऐसा आप क्या करेंगे कि म्युनिसिपैलिटी में बिल्कुल सब सफाई होना शुरू हो जाए, साफ शुद्ध हो जाए और सब एकदम अपना, जैसे फरीदाबाद में अगर देखें हम तो डेंगूज के इतने केसेस बढ़ चुके हैं कि किसी भी हॉस्पिटल में बेड नहीं है, उसके लिए अप्रोच लगानी पड़ रही है। तो एक तो इसका रीजन है कि हमारी सर्कमस्टांसेस भी बदलती है, लेकिन उसके लिए हमने क्या किया, हम कितने तैयार हैं। तो ये वो जिसको हम कहते हैं ना सिक इंडस्ट्री, बीमारू, जैसे हम पहले बीमारू राज्य बोलते थे बिहार को, इसी तरह कुछ बीमारू डिपार्टमेंट है, कुछ बीमारू इसी तरह से कंपनी भी हो सकती है कि जिसमें कुछ ऐसा हो रहा है कि हमको समझ में नहीं आ रहा कि हम क्या करें। तो इसी इसी को मैं आगे बढ़ाते हुए सचिन जी को पूछूंगा कि ऐसी पिछले 10 से 15 साल में आप 20 साल के आसपास कौन से नए इनोवेशंस हैं जिन्होंने अपना नाम बनाया, और ये सारे लोग ऐसे हैं जिनकी उम्र भी 40 साल से कम है।
जी, इनमें तो एक तो जोमेटो है, अभी उनका आईपीओ भी लॉन्च हुआ है। जोमेटो ने भी काफी अच्छा टर्नओवर निकाला है और आ, बहुत अच्छा बूम किया है। निखिल जी हैं, I think Nikhil Kamalnath ji, stock stock brokerage firm उन्होंने बनाई है, वो भी I think 1.9 billion उनका नेटवर्थ है ऑलमोस्ट।
बिल्कुल। तो तो ये जो ये जो जोमेटो है, आप देखिए कि किस तरह से केवल एक कॉन्सेप्ट है, ठीक है, खुद क्या करते हैं, कुछ नहीं करते, केवल एक कॉन्सेप्ट है और उस कॉन्सेप्ट से बिजनेस को कहां से कहां ले गए, राइट। और जैसे ये बाइजूस है, ये ऑनलाइन एजुकेशन का एप्लीकेशन बनाया उन्होंने और 13,620 करोड़ का बिजनेस किया। और प्रमोद जी, मैं अभी 3-4 दिन पहले मुझे नोएडा इनवाइट किया था किसी ने कंसल्टेंसी के लिए, और I was really happy to see कि एक 25-26 साल के दो लड़कों ने uh, करीब करीब आप बोलिए तो कम से कम 3-4 लाख का वर्थ वो, वो एक जगह होगी जो उन्होंने रेंट पे ली होगी, और उनका करीब 10 करोड़ का टर्नओवर है। और शुरू कब किया है इसमें, जब ये लॉकडाउन शुरू हुआ है, क्योंकि लॉकडाउन में ही तो ये आइडियाज आए कि हम ऑनलाइन ये अपने प्रोग्राम्स बेच सकते हैं, ई लर्निंग कर सकते हैं, हम प्रोग्राम बना सकते हैं और लोग उनको खरीद सकते हैं। तो ये वो, ये ब्रेक थ्रोज है। इससे पहले कोई सोचता कि एक 25-26 साल का लड़का जिसने कुछ एक्सपीरियंस नहीं है और उन्होंने जस्ट किसी आइडिया को पकड़ा और उन्होंने 10 करोड़ का बिजनेस बस इसी लॉकडाउन में, और जबकि लॉकडाउन में ऐसे बहुत सारे लोग होंगे जिन्होंने अपने आप को लिमिट कर दिया कि अब तो लॉकडाउन हो गया, अब तो बिजनेस चलेगा नहीं। तो जिसने जैसे सोच लिया उसी से रिलेटिव डेटा आप इकट्ठा कर सकते हैं। आप ये सोचेंगे कि पिछले 3 साल में एमएसएमईज में कितने स्टार्टअप्स क्लोज हुए, तो वो भी डाटा बहुत मिल जाएगा, क्योंकि जिनको लगा कि अब कुछ नहीं हो सकता उन्होंने क्लोज कर दिया, उन्होंने काम ही नहीं किया। तो ये एक सीधा सीधा केवल केवल बिलीफ से जुड़ा हुआ है। रितेश अग्रवाल जिन्होंने ये ओयो ओयो शुरू किया, एक कॉन्सेप्ट देखिए, उस कॉन्सेप्ट को वो कहां लेके गए और कितना बड़ा बिजनेस उन्होंने अपना खड़ा कर दिया। तो ये वो बिजनेस के बिलीफ्स है, और मैं आपको शेयर करूंगा कि ये बिजनेस जो आपका बिलीफ रोक रहा हो उसको या तो तोड़ दो, नहीं तो वो आपको तोड़ देगा। तो अब क्या करना है, बिलीफ को तोड़ना है कि खुद को टूटना है? तो ये दोनों ही काम होते रहेंगे। अगर बिलीफ आप पे हावी पड़ गया तो आपके बिजनेस को डैमेज कर देगा। जब भी आप किसी भी प्रॉब्लम से बड़े होंगे तो प्रॉब्लम सॉल्व कर जाएंगे, और जिस दिन कोई भी प्रॉब्लम आपसे बड़ी हो जाए वो प्रॉब्लम आपको शर्तिया मार डालेगी। तो यही वो बिलीफ्स है कि जिसको हम बदल लें तो बहुत आसान है, और नहीं बदले तो फिर उस, उस जाल में हम खुद अपने आप को जकड़ लेते हैं और फिर हमारी लाइफ खराब हो सकती है। तो जितना आसान पैसा कमाना है उतना ही मुश्किल उस जाल में फंस के रहना है जो आपको सक्सेस नहीं दे रहा। तो thank you Sachin, आपने सचिन जी आपने शेयर किया। तो ऐसे बहुत सारे हमारे मॉडर्न इनोवे, इनोवेशंस है, और कुछ और ये जो, जो इस सूरत का जो स्टोरी है ये मैं आपको आगे शेयर करूंगा।
तो अब बेसिक फिर वही एक छोटा सा सवाल है कि बिलीफ है क्या, what is belief? तो बिलीफ क्या है? बिलीफ हमारे वो यकीन है जो हमारे लिए सत्य है। जो चीज आपके लिए सत्य है वो किसी दूसरे के लिए असत्य हो सकती है। जिस चीज को मैं मानता हूं जरूरी नहीं है उसको सब मानते हो। तो दो तरह के ये बिलीफ होते हैं। एक होता है इम्प्लिसिट बिलीफ। इम्प्लिसिट बिलीफ वो है कि जिसको हमने बहुत सालों के एक्सपीरियंस से, बहुत सालों सालों के अपने सोच से, पेरेंटिंग से, एनवायरमेंट से, अपने एक्सपीरियंस से जिसको हमने खुद महसूस किया है, वो हमारा इम्प्लिसिट मीन्स अंदर का बिलीफ है। आपको जो ड्राइव कर रहा है वो आपका इम्प्लिसिट इंटरनल बिलीफ है, एक ऐसी फोर्स जो आपको अंदर बैठी हुई है। और जब आप ये सोचते हैं कि मैं पांच करोड़ का, पचास करोड़ का या, या एक हजार करोड़ का बिजनेस कर सकता हूं, तो ये आपका एक्सप्लिसिट बिलीफ है, बाहर का बिलीफ है। और इस बाहर के बिलीफ की मुलाकात होती है आपके अंदर के बिलीफ की। तो ये जो बाहर वाला बिलीफ है ये नया है, ये नया सीड है, और इसकी मुलाकात होती है पुराने वाले इम्प्लिसिट बिलीफ से। और ज्यादातर चांसेस होते हैं जब भी कोई नया आइडिया आता है तो पुराना बिलीफ उसको लड़ाई करता है और बोलता है कि नहीं, क्या ऐसे होता है क्या, हमारी तो जिंदगी निकल गई, हमने दुनिया देखी है, इतने साल से करते आ रहे हैं। तो जो आपका ये थॉट है कि मैंने दुनिया देखी है, इतने साल से करते आ रहे हैं, यही वो फोर्स है जो आपके नए सीड को, नई संभावनाओं को डैमेज कर देता है। क्योंकि जो आपको सब कुछ पता है वही वही डेंजरस है। अब जैसे मैं किसी को पूछता हूं कि आपके बीस स्कूल चल रहे हैं तो इक्कीसवां क्यों स्ट्रगल कर रहा है, तो उसमें यही बिलीफ आएगा, हम इतने सालों से स्कूल के मालिक हैं, इतने सालों से हम इंस्टीट्यूशन चला रहे हैं, हमें हमें सब कुछ पता है, तो फिर वो इक्कीसवां बाईसवां स्कूल क्यों सफर कर रहा है? Because आपके जो पहले बिलीफ हैं वो आपको कुछ नया सीखने के लिए इजाजत नहीं देते, आपको अलाउ नहीं करते, और इसी को हम कहते हैं इम्प्लिसिट बिलीफ। अच्छा, अब ये दो तरह से आपको आपके जीवन में इफेक्ट करेंगे, या तो वो आपको ताकत देंगे या आपकी ताकत को वो स्क्वीज करेंगे, मारेंगे। तो जो ताकत दे उसको हम कहते हैं एम्पावरिंग बिलीफ। जो बिलीफ आपको ताकत दे उसको हम कहते हैं एम्पावरिंग बिलीफ। तो जब आप कोई काम करते हैं और अंदर से कुछ ताकत दे रहा है कि नहीं ये हो सकता है, ये मुझे आता है, ये आसान है, ये मेरे लिए अच्छा है, इसको मैं बिलीव करता हूं, मेरे माइंड ने इसको मान लिया, ये हो जाएगा, तो उसको हम कहते हैं एम्पावरिंग बिलीफ। जो बिलीफ आपको ताकत दे वो एम्पावरिंग बिलीफ, और जो ताकत को छीन करे वो डिसएम्पावरिंग बिलीफ।
तो अब आप ये देखिए, जब आप कोई भी काम कर रहे हैं तो उसके लिए आपको एम्पावरिंग बिलीफ है आपका या वो डिसएम्पावरिंग बिलीफ है। जैसे जब एक पर्सन ये कह देता है कि नहीं नहीं जी ये बीमारी अब ठीक नहीं हो सकती, तो समझिए ये इसका डिसएम्पावरिंग बिलीफ है। और बीमारी चाहे कोई भी हो, जब आप कहे कि नहीं नहीं ये बिल्कुल ठीक हो सकती है और मुझे डॉक्टर भी ठीक मिलेगा, दवाई भी ठीक हो गई, तो समझिए ये आपका एम्पावरिंग बिलीफ है। और जैसा आपका बिलीफ होगा वैसे ही फिर रिजल्ट्स आपकी क्रिएट शुरू हो जाएंगे, वैसे ही रिजल्ट्स आएंगे जैसे आपका बिलीफ है। तो अगर आपको आज रिलेशनशिप, फाइनेंस, Business, किसी भी फील्ड में अगर सफलता मिल रही है तो समझिए आपका वो एम्पावरिंग बिलीफ है। अगर आप स्ट्रगल कर रहे हैं तो वो आपका डिसएम्पावरिंग बिलीफ है, तो उसको आपको चेंज करना होगा। अब आप ये आइडेंटिफाई करिए कि कौन से बिलीफ आपको सैबोटेज कर रहे हैं। Identify which beliefs are sabotaging you. जैसे आ, मैं जब एक वर्कशॉप करता, करता था ये इससे पहले, तो मैंने कुछ शीशे के, के बोतलें फोड़ी और उनके ऊपर मैं नंगे पैर चलाता था। जब नंगे पैर चलाता था तो एक मैं उसमें क्या करता था, कर पाता था कि मैं आपका एक बिलीफ तोड़ के दिखाता था कि जब आपके आगे वो शीशे होते हैं तो दिमाग ये कहता है कि अरे ये डेंजरस है, इस पे चलना ठीक नहीं है। लेकिन जब आप उस शीशे पर चल जाते हैं तो आपका माइंड कहता है अरे अभी तो ये लग रहा था कि होगा नहीं, अब तो हो गया, इसका मतलब मेरा माइंड तो मुझे बेवकूफ बना रहा था। तो ये माइंड या तो आपको बेवकूफ बनाता है और या फिर आपको वो मान लेता है कि ये हो सकता है। तो जब आपका माइंड मान ले कि ये हो सकता है तो वो एम्पावरिंग बिलीफ है। तो इसलिए आपने अपने माइंड को के साथ खेलना है और माइंड के साथ खेलना है वो फिर मैंने आपके लिए केवल तीन ऐसे ट्रांसफॉर्मेशनल, तीन ट्रांसफॉर्मेशनल बिलीफ मैंने आइडेंटिफाई किए, क्योंकि मेरा मानना यह है लेस is more, जितना ज्यादा पढ़ेंगे उतना फिर वो जनरलाइज्ड हो जाता है। तो लेस is more. तो तीन बिलीफ्स मैंने ऐसे आइडेंटिफाई किए हैं कि जिनके बाद जीवन में बहुत बाउंस आना चाहिए, बहुत बड़ा ट्रांसफॉर्मेशन आना चाहिए। तो कौन सा एक ऐसा बिलीफ है जो आपको रोक रहा है, which limits your thinking, वो आपका लिमिटिंग और सबोटेजिंग बिलीफ है। जैसे आ, हम किसी के लिए भी जब कोई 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 डिजिटल मार्केटिंग का Business है या किसी प्रोडक्शन का Business है, हम कह देते हैं अरे ये इंडिया में नहीं चलेगा। अब जो इंडिया में नहीं चलता, इसका इसका असर क्या हुआ कि जितने भी इनोवेटिव जो जो प्रोडक्ट्स आते हैं वो सारे अमेरिका से आते हैं, वो ब्राजील से आते हैं, वो जर्मनी से आते हैं।
क्योंकि वो इनोवेशंस करते हैं। हमारे यहाँ पे अभी भी प्रोडक्ट का इनोवेशन नहीं हुआ, क्योंकि हम कहते हैं अरे नहीं ये इंडिया में नहीं चलेगा, और जब जो, जब वो, जब अमेरिका में बनता है तो इंडिया में चल जाता है वो। अगर कोई भी पर्सन आप देखे तो जब हम पांच हजार दस हजार का मोबाइल यूज कर रहे तो अमेरिका से तो अस्सी नब्बे हजार का मोबाइल आ रहा था, वो इंडिया में बहुत चल गया। तो ये क्या था? ये हमारा एक लिमिटिंग सैबोटेजिंग बिलीफ था, ठीक है। अगर आप देखिए इंडिया में हम अभी भी यही मानते हैं, यहाँ पे तो सस्ती वाली कार चलती है, वो टाटा ने निकाली भी वो, वो, वो एक लाख वाली लख टकिया, तो चली क्या वो? तो ये हमने, हमने बिलीफ बना लिया, ये मतलब वो, वो उसको सर्व, उसको सर्विस को ना लेके उसको ये मान लिया कि इंडिया में लोग केवल सस्ता चाहते हैं। नहीं, सस्ता नहीं, लोग वैल्यू चाहते हैं। अब अपने बिजनेस का एक एक्सरे करिए, अपने पहले जानिए कि अभी आप कहाँ खड़े हैं और कौन सी चीज आपकी पॉजिटिव है और कौन सी वो, कौन सी वो जगह है जहां पे आप काम कर सकते हैं। और मैं आपको बहुत मौका दूंगा सवाल पूछने का, और ये, ये स्टोरी भी सुनाऊंगा सूरत के ट्रांसफॉर्मेशन की, कि कैसे हम विचारों में फंस जाते हैं, ठीक है। तो देखिए बिजनेस में क्या होता है, एक फाइनेंस डिपार्टमेंट होता है, ऑपरेशंस होते हैं, एचआर होता है, प्रोडक्शन होता है, training, quality and sales department होता है और एनवायरनमेंट होता है काम करने का। तो इनमें से देखिए कि कौन सा डिपार्टमेंट आपका बहुत अच्छा है और कौन से डिपार्टमेंट में इसको, डॉक्टर सिचुअर्ट का व्हील है ये, तो डॉक्टर सिचुअर्ट ये बोलते हैं कि इनमें से दस में से आप नंबर दे लो, तो जिनमें सबसे कम नंबर आते हैं उनको आप आइडेंटिफाई कर लो कि सबसे पहले जो क्रिटिकल चीज है वो ये है, किस पे काम करना है, कौन सा डिपार्टमेंट बहुत बहुत अच्छा अच्छा काम कर रहा है। तो इनको जब आप देखेंगे तो अगर आप एक बहुत एस्टेब्लिश्ड बिजनेस है तब तो आप समझिए आपकी सारी सिस्टम प्रोसेसेस बिल्कुल इंटैक्ट होंगी। लेकिन अगर आप स्टार्टअप हैं, शुरू में कर रहे हैं, अगर आपको ऐसे लगे कि सब कुछ मेरे ऊपर चल रहा है, अगर मैं जिस दिन कंपनी नहीं जाता हूं तो उस दिन कोई काम नहीं करता, तो समझिए फिर आपके सिस्टम्स, आपका, आपका सिस्टम्स जगह पे नहीं है। अगर आपके सिस्टम्स जगह पे नहीं है तो फिर आप जब तक खुद खड़े काम होगा, जैसे ही आप नहीं है, जिस दिन छुट्टी पे आपको ऐसे लगेगा कि आज तो काम ही नहीं हो रहा। तो इसलिए ये सिस्टम्स बनाने जरूरी है। और इस सिस्टम में क्या होता है, बहुत सिंपल होता है। देखिए कोई भी, कोई भी जो बिजनेसमैन है वो उसका एक विजन होता है, विजन के बाद फिर वो स्कोप देखता है मुझे करना क्या है, मुझे उस, उस करने के लिए फिर वो अपने सिस्टम्स प्रोसेसेस बनाता है कि कैसे कैसे होगा। फिर उसके लिए वो कैसे के बाद एक, एक ऑडिट डिपार्टमेंट बनाता है कि जी वो चलता रहे, वो डिटोरिएट नहीं हो। और उसके बाद जो नॉन कंफर्मिटीज होती है, जो दिक्कत है, उनको सॉल्व करता है। और फिर इसी को ही हम एक साइकिल बनाते हैं। इसको हमने एक गुणी आदमी थे डेमिंग, उन्होंने, उन्होंने एक D M A I C technique बनाई। आप लिख लीजिए D M A I C, D M A I C technique. तो ये एक सिक्स सिग्मा का टूल है। डॉक्टर डेमिंग एक अमेरिकन थे, तो ज्यादा ऐसा ही होता है कि घर का जोगी जोगना आन गाम का सिद्ध। तो अमेरिका में तो उनको पूछा नहीं किसी ने, वो चले गए जापान। तो अपने ज्ञान को उन्होंने जापान में इंप्लीमेंट किया और जापान में जब बहुत बहुत सफल वो हो गए तो फिर उनको सारी दुनिया ने पूछना शुरू किया। क्योंकि जब कोई अपने कॉन्सेप्ट को के साथ आता है तो उसकी जो, जो उसकी कन्विक्शन होती है वो उस एक इंडिविजुअल को ही होती है, चाहे वो जहाज बनाने वाला हो, चाहे वो इंटरनेट बनाने वाला हो, चाहे कोई बिजनेस हो। अगर आप बोलो कि जिसने जोमेटो बनाया या फ्लिपकार्ट बनाया, पेटीएम बनाया, तो अगर वो सबसे परमिशन लेता तो कभी कर ही नहीं पाता, क्योंकि वो कॉन्सेप्ट और वो बिलीफ और वो कन्विक्शन वो उस एक आदमी को है। तो जो आपका कन्विक्शन है वो औरों का नहीं हो सकता है। तो इसलिए जो आपका माइंड मान ले उसको फिर क्या करो, उसको बिलीव करो। जो आपका माइंड मान ले उसको फिर आप बिलीव करो। आपने अपने आइडिया को बिलीव नहीं किया तो वो आइडिया खत्म हो जाएगा, क्योंकि कोई भी आइडिया रिजल्ट तभी देगा जब उस आइडिया को आप इंप्लीमेंट करेंगे। तो डीएमएआईसी में क्या था, उसने बोला कि भैया हम क्या-क्या करेंगे, पहले इसको डिफाइन करो, क्या-क्या बनाएंगे उसको डिफाइन करो, क्या-क्या चीज करेंगे हम, उसको बिल्कुल क्रिस्टल के लिए डिफाइन कर लो, हमको क्या-क्या करना है। फिर उसके लिए आप एक मेजर करो कि कैसे पता चलेगा कि आप ठीक कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं, क्या-क्या करना है, कौन सा काम सही हो रहा है, कौन सा नहीं कर रहा है। और फिर उसको एनालाइज करो, ये क्यों हुआ, ऐसा कैसे हुआ, और फिर उन चीजों को आप इंप्रूव करो। जैसे क्वालिटी कंट्रोल में तो क्या होता है, जो चीज अगर हमने पकड़ी गलत है तो उसको हम इंप्रूव करते हैं, और फिर आगे ये निश्चित करो कि वो खराब नहीं होगी। कंट्रोल, रूल रेगुलेशन बना दो। तो इसके लिए अगर मैं एक एग्जांपल ले लूं, सपोज कहीं पे आपका कोरोना को कंट्रोल करना है, तो आप क्या करेंगे कि हम टेस्टिंग करेंगे। अब जब मेजर करते हैं तो अब आपको पता चलेगा कि किस एरिया में कितने कितने पेशेंट आए, तो मेजर हो गया, पता चल गया यहाँ पे ज्यादा जरूरत है। फिर आप उसको एनालाइज करते हो, इसका रीजन क्या है।
क्यों हो रहा है ऐसा, यहीं पे, पे क्यों क्यों हुआ है, एनालाइज करते हैं। फिर आप उसको इंप्रूव करने के लिए आप एक्शन लेते हैं। कभी लॉकडाउन लगा लगाएंगे या कहीं पे आप वैक्सीनेशन कर रहे हैं या क्या क्या करें, इंप्रूव करेंगे, और फिर आगे वो ना हो उसके लिए आप कंट्रोल कंट्रोल करते हैं, उस सिस्टम को बनाते हैं। इसको हम DMAIC टेक्निक बोलते हैं, या फिर इसी के साथ में एक टेक्निक है PDCA, वो भी एक ही चीज है। देखो कोई हमारे जो कहते हैं ना, जो वेदों में लिखा वही शास्त्रों में लिखा, कोई अलग अलग नहीं चाहिए। तो प्लान प्लान करो कोई भी चीज को, उसको कर डालो, वो डू हो गया। C for control and action. तो ये क्वालिटी के टूल्स हैं, इनको आप अप्लाई करेंगे तो you will find absolutely fantastic results. तो किसी भी चीज को जब खराब हो जाती है तो हम करेक्शन करते हैं, और वो चीज हो ही नहीं उसकी प्रिवेंशन करते हैं। तो जैसे ही किसी शहर में जब कोई डेंगू या कोई बीमारी का प्रिवेंशन अगर सीएमओ कर ले तो समझो हेल्थ इंडस्ट्री का बिजनेस नीचे आ जाएगा। तो अगर हेल्थ इंडस्ट्री ग्रो कर रही है, जैसे पिछले दिनों में अगर डेटा देखेंगे जो नए रिच हुए हैं इंडिया में, बहुत बड़े जो रिच हुए हैं तो वो फार्मास्यूटिकल कंपनीज है, तो which is not good sign. तो जब भी आप प्रिवेंटिव एक्शन करेंगे तो अच्छी सबसे बड़ी प्रोफेशनलिज्म तो यही है कि जो हमारा सीएमओ चीफ मेडिकल ऑफिसर है वो पहले ही प्रिवेंशन करे और हेल्थ के बिजनेस को डाउन रहे। जितना हेल्थ का बिजनेस <laughs> डाउन रहेगा समझिए लोग उतने ही हेल्दी हैं, और जितना हेल्थ का बिजनेस ये ऊपर जाएगा समझिए इतना ही लोग बीमार हो रहे हैं। तो अपने बिजनेस में कोई चीज खराब हो जाए उसको ठीक करना कहता है, कहलाता है करेक्टिव एक्शन, ठीक है, कि वो क्यों हुई उसको देखना करेक्टिव एक्शन, और वो हो ही नहीं वो preventive action. Now whatever you vividly imagine, देखिए इसमें जब हम कोई बहुत बड़ी महाभारत, कोई हम सात दिन का भी भगवत पाठ पढ़ते हैं या हम रामायण भी पढ़ते हैं, उसमें से सारे ही रामायण हमको हेल्प नहीं करती। कोई एक चीज हम ऐसी पकड़ लेते हैं, अरे ये ये बात है जो कायदे की थी, ये अब पता चला मुझे। तो कोई एक चीज होती है जो आपके माइंड को मान मान लेता है और आप फिर डिस्टेंस से चले जाते हैं। तो whatever you vividly imagine ardently desire, जो चीज आपके माइंड में क्रिस्टल क्लियर आप इमेजिन कर लें कि ये मैं कर सकता हूं। देखिए इंसान की दो सबसे बड़ी पावर है, power of imagination and power of focus. अगर आपको इमेजिनेशन नहीं हो रहा है तो समझिए कि जो हमारे जो माइंड की फैकल्टी है वो ठीक काम नहीं कर रही है। स्ट्रेस, जिंदगी की दौड़ धूप, थपेड़े ने इसको खराब कर दिया है और इसकी पावर डिजायर्स की, ड्रीम्स की, कुछ नया सोचने की, वो छीन हो गई है, कमजोर हो गई है। तो whatever you vividly imagine, जो आपको बिल्कुल क्रिस्टल क्लियर आपको दिख जाए, विविडली इमेजिन, आर्डेंटली डिजायर, जिसको आप बिल्कुल आग की तरह, पानी जैसे बर्निंग डिजायर कहते हैं, परस्यूएसिव डिजायर, जिसको आप कहते हैं इस, इसके बिना मैं रह नहीं सकता। जैसे ना आपको ऐसे लगे कि हे भगवान रात कब जाएगी और सुबह मैं ये करूं, तो उसको कहते हैं आर्डेंटली डिजायर। सिंसियरली बिलीव। कई बार हम सारी दुनिया की बातें पढ़ लेते हैं, सुन लेते हैं और फिर कहते हैं कि भैया बात बहुत अच्छी की, लेकिन पतनाड़ा वहीं रहेगा जहां था, मतलब मैं वही करूंगा <laughs> जो मुझे करना था, आपकी बात बहुत अच्छी थी। तो उसके बाद sincerely believe and enthusiastically act upon. जो सारा मैजिक है सक्सेस का वो इसमें है, लास्ट, लास्ट वर्ड में एक्ट अपॉन। जब तक आप, जब तक आप उस आइडिया को इंप्लीमेंट नहीं करेंगे, आप बहुत बुद्धिमान है, गजब के बुद्धिमान है, आइडियाज आपको एक से एक गजब आएगा, लेकिन आपकी बुद्धिमानी का जो गुरु है वो आपका माइंड, और माइंड चाहता कि आप कुछ नहीं करें क्योंकि आपको वो सेफ देखना चाहता है। तो what ever you vividly imagine, देखिए कोई बंदा था उसको ख्याल आया कि मैं चांद पे जा सकता हूं, विविडली उसने बिल्कुल क्रिस्टल क्लियर देख लिया कि पहुंच गया। इसी तरह किसी को ख्याल आया, ख्याल मतलब इमेजिन आया, थिंकिंग का मतलब होता है mind thinks in terms of pictures. क्या सोच रहे हो, इसका मतलब क्या पिक्चर चल रही है। कोई सोच नहीं आ रहा जी, ब्लैंक हो गया, इसका मतलब कोई पिक्चर नहीं है। इसको समझिए, अगर कोई पिक्चर नहीं है तो आप कुछ नहीं सोच रहे हैं, और सोचने का काम करिए, क्या बनाना है, कैसे करें। तो whatever you vividly imagine, स्पष्ट crystal clear imagine, ardently desire, उसकी चाह ऐसी हो, उसकी चाह ऐसी हो कि आपको मजबूर कर दे कुछ भी करने के लिए, खड़ा कर दे एक्शन लेने के लिए। आप बिल्कुल, अ, जिसको बोले कि आप अपने आप को रोक नहीं पाए जिसके लिए, जैसे कहते हैं ना कि ये तो मुझे इतना पसंद आ गया आइटम कि मुझे लेना ही है, वो कार्ड निकाला, करो जी पहले इसको सब करो। Ardently desire, sincerely believe, belief, यही बिलीफ है, बिलीफ। और बिलीफ के लिए मैंने एक, अ, अभी एक वीडियो बनाया था, उस बिलीफ में मैंने, अ, लिख, मैंने ये बात कही थी, देखिए गुरु वही है जो आपके अंदर ये विश्वास पैदा कर सके कि ये होगा। वो ज्ञान तक नहीं रहे, ऐसे नहीं रहे कि जी इस, अ, एक बात के बाद दूसरी बात, दूसरी के बाद तीसरी बात, वो तो फिर थिंकिंग का ही मुशायरा हो गया समझ लो। और लाइफ इतनी छोटी है, हमारे योगी जी ये नहीं मानते कि, अ, बहुत बड़ी लाइफ है कुछ भी कर लो। उसको आप बिल्कुल उसको जिसको डिसीजन, डिसीजन एक लेटिन वर्ड है, decision, cut off, cut off, बस मुझे ये करना है। Vividly imagine, ardently desire. Desire ऐसी कि जो एक ऐसी चाह जो आपको उठने के लिए मजबूर कर दे। जैसे कई लोग ना, मेरे दोस्त बोलते हैं यार बिहारी जी के पास तो जाना है, और यही वो सोच रहे हैं पिछले 3 साल से। तो इसका मतलब अर्डेंटली डिजायर नहीं है। नहीं तो कितना लगता है, 100 किलोमीटर तो है यहाँ से, गाड़ी में पेट्रोल डाला और बिहारी जी के पास पहुंच गए वृंदावन। सचिन जी ठीक है कि नहीं ये बात?
बिल्कुल ठीक है सर, बिल्कुल वंडरफुल, वंडरफुल।
ठीक है। तो इस, इसका, इसका मतलब बिहारी जी से मिलने की जो चाह है उसमें दम नहीं है, सोच है, सोच है लेकिन उसमें इमोशंस नहीं है, दम नहीं है। अगर दम होता ना तो नीचे गाड़ी खड़ी है और लेके पहले बैठते फिर सोचते, पहले वहां पहुंचेंगे और फिर देखेंगे क्या हुआ। 2 साल से सोच रहे हैं, आए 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 बिहारी जी के <laughs> पास तो जाना है, ठीक है। तो अगर ऐसी सोच है तो कभी पहुंचेंगे नहीं। तो आर्डेंटली डिजायर नहीं है, sincerely believe and enthusiastically act upon. तो अगर आप ऐसा करेंगे तो जरूर जरूर आपको सफलता मिलेगी। ये एक बहुत, अ, डॉक्टर सिचुवर्ड का ये है कि देखिए आपका जितना इन्फ्लुएंशियल पावर होगी उतना आपका ये जो कंसर्न है ना ये कम होते चले जाएंगे। जितनी आपकी इन्फ्लुएंस पावर कम है, मैं बोलता हूं तो कोई सुनता नहीं, <laughs> मैं कुछ करना चाहता हूं तो मुझे आता नहीं, स्किल्स नहीं है, तो इसका मतलब इन्फ्लुएंस नहीं है। कई लोग ना बोलते हैं अरे मुझे कोई सुन नहीं रहा, <laughs> तो सुन इसलिए नहीं रहा कि आपका इन्फ्लुएंस नहीं है। कई बार राजनीति में भी देख रहे हैं ना, कोई बोलता है तो सब सुनते हैं, कोई बोलता है तो कोई नहीं सुनता है। तो ये क्या है, ये वही है, इन्फ्लुएंस है। और इन्फ्लुएंस आप ये नहीं कह सकते कि मुझे क्यों नहीं सुन रहे हो। तो आपकी बात में जान होगी, दम होगी, तो लता मंगेशकर जी थोड़ी बोलते हैं कि मेरे गाने को सर अच्छा बोलना, मोहम्मद रफी थोड़ी बोलता है जी मेरे को थोड़ा तारीफ कर देना, ठीक है। उनके, उनके काम की, उनकी आवाज वो दीवाना बनाती है। तो इन्फ्लुएंस आपकी वो मैग्नेटिक पावर है, जो आपकी इन्फ्लुएंस वो ऑरा है, जो जितना ये बढ़ेगा आपकी नॉलेज, आपकी स्किल्स, आपके बिहेवियर, आपके आचरण। कई बार आपका सब कुछ होता है लेकिन आचरण ऐसा होता है कि लोग डिस्कनेक्ट हो जाते हैं। तो ये सारा आपका इन्फ्लुएंस है। कई बार बहुत बड़ा बाबा है, नाम इतने 15 करोड़ लोग जुड़े हुए हैं, लेकिन किसी आचरण ने 2 कौड़ी का बना दिया, तो क्या इन्फ्लुएंस खत्म हो गया। तो जब ये इन्फ्लुएंस बढ़ेगा तो सर्कल ऑफ कंसर्न ये कम होता चला जाएगा। देखिए कैसे कम हो गया, यहां पे बढ़ा लिया हमने अपना इन्फ्लुएंस, अब क्या कम हो गया, ये सर्कल ऑफ कंसर्न खत्म हो गया।
और अब जिसके लिए हम यहाँ तक आए, इसके लिए मैं आपको एक वो स्टोरी सुनाऊंगा। तो यहाँ तक कोई क्वेश्चन, कैसा आपको ये सेशन लगा, कैसा हम चाह रहे हैं, उसके ऊपर आप कमेंट कर सकते हैं। सो, मैंने चैट बॉक्स में नहीं देखा था, तो नैनो welcome sir जी, तो थैंक यू सो मच. आपने मुझे जिस गर्म जोशी से और आपकी भावना से मुझे आपने स्वागत किया, मुझे बहुत एनर्जी मिली उससे, उसकी वजह से मैं और अच्छा, मुझे एक इंस्पिरेशन मिला कि मैं अच्छा कर पाऊं। तो please go to chat box और उसमें आप अपने आप को अगर अच्छा लगा तो बोलिए आहा या यस, यस कुछ भी आप उसमें चैट बॉक्स में जाके अपने आप को कर सकते हैं। आशीष जी, मैं आपसे सवाल पूछना चाहूंगा कि अभी का जो हमने डिस्कस किया है, क्या ये हमारे लिए रिलीवेंट है?
जी सर, हंड्रेड परसेंट रिलेवेंट है सर। बिलीफ्स ही वो सब कुछ है जो बिजनेस को आगे बढ़ाने या फिर कमजोर करने में आपकी हेल्प करती है।
Mahesh Vijay ji, thank you so much, बहुत बढ़िया जी। और एडमिन हमारे कह रहे हैं कि बहुत रिलीवेंट है। और संजय मल्होत्रा जी ने excellent session, thank you so much sir. और जब हम एक दूसरे से कनेक्ट करते हैं, उस बात पे रहते हैं, उसको डेवलप करते हैं, तो जरूर हम को क्रिएट करते हैं। वो हमारी जो म्यूचुअल एनर्जी है, जब इतने अच्छे श्रोता होते हैं, इतने अच्छा ऑडियंस होता है, तो बोलने वाले का काम बहुत बहुत आसान हो जाता है। अतुल रंजीत जी कहते हैं अति उत्तम और शानदार, जबरदस्त, क्या बात है, हिंदी वाला, इसमें मजा आ गया। तो नीरज शर्मा भटनागर जी बोलते हैं शानदार, जबरदस्त। तो thank you so much sir. तो आइए वापस हम आते हैं। तो ऐसे कौन से बिलीफ्स है जिनसे हम ट्रांसफॉर्मेशन कर सकते हैं? तो ये स्टोरी है प्रमोद जी, ये एस आर राव ये सूरत में कमिश्नर होते थे। और इस दुनिया में अगर कोई सबसे मुश्किल काम है आज के डेट में आप देखें तो वो है म्युनिसिपल में। अगर आपकी सफाई को देखें तो आप देखिए, जहां हम देश में रह, जहां हम फरीदाबाद में रहते हैं, और मैंने अपनी रैंकिंग देखी कि सारे शहर में हम गंदे वालों में सबसे ऊपर है, और, और साफ, साफ वालों में इंदौर, चंडीगढ़, सूरत तो शहर है। तो मुझे भी लगा कि हम कुछ तो करें, तो इसलिए मैंने ये पॉलिटिकली इसलिए ये, ये टॉपिक चुना कि मैं ये एस आर राव का स्टोरी शेयर करूं, और मुझे मौका मिला तो जरूर जो हमारे नए कमिश्नर हैं उनके साथ भी मैं ये, ये स्टोरी शेयर करना चाहूंगा। सचिन जी चलेंगे मेरे साथ आप?
<laughs>
मनमोहन जी आपने सही कहा, हम लिखते स्मार्ट सिटी हैं लेकिन एक्चुअल में कुछ और है। आपने सही कर लिया है।
सर, सर वो देखिए, हमारे पास ना बड़े चैलेंजेस हैं। जब हम स्मार्ट सिटी की बात करते हैं तो जो हमारे जो, जो फंक्शनिंग है वो हमेशा प्रमोद जी उसमें बहुत अभी बहुत ट्रांसफॉर्मेशन की, की जरूरत है। देखिए सरकार जो ऊपर से करती है, सपोज हमारे लीडर्स बहुत स्ट्रांग है ऊपर, बट वो जो स्ट्रांग लीडर्स हैं वो क्या करते हैं, यही, यही मेरा टॉपिक है। देखिए वो क्या करते हैं कि जब नीचे देखते हैं ना कि कोई जिम्मेवार नहीं है तो वो उन पावर्स को अपने पास ले लेते हैं, क्योंकि वो बोलते हैं कि यार गेम ये मेरा है भैया, मुझे जीतना है, अब तुम्हें मैं सुधारने जाऊंगा तो जिंदगी निकल जाएगी और शायद तुम सुधरो भी नहीं। तो इससे वो क्या करते हैं, उन पावर्स को उन्होंने अपने पास ले लिया, उसको हम कहते हैं सेंट्रलाइजेशन ऑफ पावर्स। और फिर हम कहते हैं यार सारे डिसीजन तो वहां से होते हैं, नीचे तो किसी को पावर ही नहीं। अरे नीचे जिसको को पावर है अगर वो अपनी जिम्मेवारी नहीं लेगा तो, तो ये क्या होगा, आप देख रहे हैं। तो फिर उसमें क्या होगा कि हर एक पर्सन को नीचे हमारे जो फाइनेंसेस है वो हमेशा कम पड़ जाएंगे अगर लोग नीचे ईमानदारी नहीं होगी, क्योंकि पैसा तो वही है। तो स्मार्ट बनने के लिए जो हमने सोचा था उसको तो अब इंटू टेन कर दो आप, तो जब टेन करोगे तो ऊपर से और बहुत सारी चीज होगी, ठीक है। इशारों को अगर समझो राज को राज रहने दो, तो वो, वो फिर, वो फिर हमारी जो, जो चीजें हैं वो स्ट्रगल नीचे के, नीचे के लेवल पर है। तो इसके लिए अब हम एक स्टोरी शेयर करते हैं। देखिए बिजनेस में दो चीज होती है, एक होता, एक होता है इंक्रीमेंटल ग्रोथ प्रमोद जी, और एक होती है ऑर्बिट शिफ्ट। ऑर्बिट शिफ्ट, अगर मान लो मेरे 60% मार्क्स आते हैं और मैंने दिन रात एक कर दिया और मेरे 65 आ गए, तो ये है इंक्रीमेंटल ग्रोथ। लेकिन ऐसा मैंने कुछ किया, मेरी बुक किसी ने पढ़ ली और उसके आगे मान लो 95% मार्क्स, तो फिर समझो ये ट्रांसफॉर्मेशन हो गया उस बंदे का, ठीक है। तो इस बात को समझने की बहुत जरूरत है कि इंक्रीमेंटल ग्रोथ हमको चाहिए या हमको ट्रांसफॉर्मेशन चाहिए। तो ट्रांसफॉर्मेशन किया एक सुपरस्टार ने, उनका नाम था आईएएस एसआर राव। तो ये सूरत की बातें हैं और ये बातें 1994 की। यहाँ पे मलेरिया फैला हुआ था, 24,000 malaria cases in one city. और जहां पे भी देखो गार्बेज फैला हुआ, जहां पे भी देखो पानी भरा हुआ, जहां पे भी देखो गड्ढे हुए पड़े हैं, जहां पे भी देखो लाइट नहीं है, रात में जलती नहीं है दिन में जलती है। और मैं कई बार सोचता हूँ कि कोई ऐसा मुझे भाई मिल जाए जिसकी तो ड्यूटी होगी, उसको ढूंढ के आएंगे किसी दिन, मैं सचिन को लेके जाऊंगा। तो ये तो सूरत में ये, ये हुआ था, हुआ था। तो फिर इन्होंने क्या किया, पहले एक महीने उसको ऑब्जर्व किया। देखिए ऐसा नहीं होता कि आप कहीं पे जाएं और सारा ज्ञान देना शुरू कर दो। इन्होंने ऑब्जर्व किया और उनको पूछा कि भैया आप आ, मुझे ये बताइए कि क्या कर सकते हैं सूरत के लिए। तो जवाब आया नथिंग can be done.
सर इन लोगों को हम जानते हैं, इनका कुछ नहीं हो सकता, ये ऐसे ही गंदगी फेंकेंगे, ये ऐसे ही गंदगी फैलाएंगे और ऐसे ये, ये, ये पैसे को खराब करेंगे, इनका कुछ नहीं हो सकता। तो उन्होंने फिर देखिए, जो एक पर्सन होता है, जो जिसको हम रिवॉल्यूशनरी ट्रांसफॉर्मर कहते हैं, उसकी एक चीज होती है कि वो लोगों से अलग रहता है। देखिए सारे लोग ये कह रहे हैं कुछ नहीं हो सकता और आप भी उसके साथ हो गए तो फिर तो आप उनके विचार से मिल गए ना। तो, तो जो एक जो लीडर होता है वो यहां से देख रहा होता है, तो वो, वो बोलता है कि ठीक है मेरे से ना कुछ दिन बाद मिलना, कुछ नहीं हो सकता है। तो उन्होंने वो कुछ नहीं हो सकता है को समझा। तो उन्होंने ये देखा कि जब हम बिजली बोर्ड में, अ, रिपोर्ट करते हैं तो छह सात रिपोर्ट करने के बाद कोई आता नहीं है, और जिस दिन कोई आता है वो पता है वो क्या कह के जाता है, सर अब आप रिपोर्ट मत करना, मुझे फोन कर लेना, क्योंकि रिपोर्ट रिपोर्ट नहीं देखता सर कोई, यहाँ पे कंप्लेन नहीं देखता, मुझे फोन कर लेना। इसका मतलब ये होता है कि इंडिविजुअल काम करना, कोई सिस्टम नहीं है, इंडिविजुअल काम करना। तो इस सिस्टम को एस आर राव ने कैसे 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 हटाया, और इसके लिए मैं बताऊंगा कि जो 2294 में केसेस थे, 97 में वो 496 आ गए। तो उन्होंने क्या किया, सबसे पहले तो जो वो जब जो वो जो एक डिपार्टमेंट होता है कि मुझे फोन कर लेना, काम कराना है ना, उससे फोन कराओ और उसको कराओ, यही वो प्रॉब्लम है जिसकी वजह से सिस्टम डैमेज, सबोटेज खराब होता है। तो उन्होंने क्या किया, अपने 11 कमिश्नर्स को अपने बराबर की पावर्स दे दी सबको। और दूसरा क्या बोला, एसी टू एसी टू डीसी बना दिया, एयर कंडीशनर लाइफ से डेली सिटी लाइफ बना दी उनकी, कि आपने 5 घंटे जाना है नीचे, आपने खुद देखना है। क्या अब प्रमोद जी ये बताइए, अगर 11 कमिश्नर सिटी में 5 घंटे सड़क पे अगर बिताएंगे तो कोई, कोई गड्ढा बचेगा उनकी नजर से?
नहीं, कोई कोई चांस नहीं सर।
कोई, कोई चांस नहीं है। तो ये काम किया आईएएस एस आर राव ने। और उसके बाद क्या हुआ, सारे गड्ढे खत्म, जो कहा जो गार्बेज था वो डेली साफ होने लगा। और उनको सर 90,000 कंप्लेंट्स आई, 90,000, और 90,000 के बाद उनको 500 केस, अ, फाइल्स डेली आती थी। तो उनको एक बार आईएएस को ऐसा लगेगा भैया मैं कमिश्नर या क्लर्क हूं, लेकिन आपने देखा होगा हमारे एक लीडर भी है ऐसे, बोलता है ये फाइल्स मुझे दो, क्योंकि आपने अगर उसको आगे बढ़ना है तो कोई तो जिम्मेवारी लेगा ना, कोई तो रात में बैठेगा, कोई तो अपने, अपने, अपनी जिंदगी में वो, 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 वो उस कलेश में पड़ेगा। अगर सभी, ये तो आसान रास्ता है कि जी ठीक है ये ऐसे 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 होता है, तो ये ही वो ट्रेडिशनल ट्रैप है जिसमें ज्यादातर लोग फंसते हैं।
तो उन्होंने फिर जब ये डेलीगेशंस को नीचे कर दिया, सबसे बड़ा तो क्या किया प्रमोद जी, उन्होंने अपने 11 कमिश्नर्स को पावर्स को डेलीगेट कर दिया। ये नहीं बोला मेरे को ही पूछना सब, मेरे सिग्नेचर से ही जाना चाहिए सब। तो 11 कमिश्नर्स को बराबर एडमिनिस्ट्रेटिव पावर्स दे दी, 5 घंटे उनको बोला 7 टू 3 पीएम, 8 घंटे में से 5 घंटे आप शहर में होने चाहिए और 3 घंटे काफी है ये फाइल निपटाने के लिए, साइन करने के लिए। ठीक है, हम पूरा दिन क्या करते हैं, फाइल निपटा रहे हैं। अरे भैया जो काम करना है उसके लिए फाइल निपटा रहे हैं, फाइल निपटा के हम खराब कर रहे हैं। अल्टीमेटली अगर आपका ऑब्जेक्टिव आपका नहीं हुआ अच्छी, तो कोई फायदा नहीं वो काम करने के लिए। तो फिर ये जो आईएएस है, ये आईपीएस है, किस काम के? वो जिस दिन जब कोई, कोई सर फूट जाता है तब जाते हैं वहां पे जाने को। ठीक है, वो तो पहले ही होना चाहिए ना, प्रिवेंशन, प्रिवेंटिव एक्टिव एक्शन उसी को तो कहते हैं। देखिए सबसे बड़ा सीएमओ वो जो डेंगू फैलने नहीं दे, सबसे बढ़िया आई, आईपीएस ऑफिसर वो जो क्राइम होने नहीं दे, उसको कहते हैं प्रिवेंटिव एक्शन। जिस दिन आ, कोई चोरी हो जाती है उस दिन पता चलता कि यहाँ तो कोई रहता ही नहीं है जी रात भर, <laughs> यहाँ तो कोई गाड़ी नहीं आती। ठीक है ना, जैसे वो थ्री इडियट्स में आमिर खान बोलता है जागते रहो, और जब वो सब लोग बड़े मजे से सोए हुए हैं और जिस, जिस दिन चोरी हो जाती है उस दिन पता चलता है कि जो चौकीदार है वो अंधा है। तो ये, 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 ये बिलीफ था। तो इसके बाद फिर क्या हुआ, सैनिटेशन 63% से 97% बढ़ गया, ड्रिंकिंग वाटर 60% से 95% बढ़ गया, daily garbage, daily garbage clearance 40% से 98% बढ़ गया। देखिए जब 40% गार्बेज था तभी तो मलेरिया फैला। एंड जो स्ट्रीट लाइट्स हैं 99% जलने लगी, और नथिंग कैन बी डन की जो सोच थी उसको आईएएस एस आर राव ने बदल दिया, क्योंकि जब पर्सन खुद जिम्मेवारी लेता है तो सारी चीजें बहुत पीछे रह जाती है। ठीक है, तो एक ऑफिसर थे पटना में, उन्होंने जो ये हमारा जो हाउस टैक्स का असेसमेंट है उसके 256 पेज होते थे प्रमोद जी, 256 पेज। उस 256 पेज में उलझ के ही जिंदगी निकल जाएगी। उन्होंने एक पेजर बना दिया उसको भरने का, और सब लोगों ने बोला हम इतने साल से ऐसे होता है क्या, जिंदगी देखिए दुनिया देखिए, बहुत रेजिस्टेंस हुआ, और अल्टीमेटली क्या हुआ, वो ट्रांसफॉर्मेशन हो गया। इसको कहते हैं हम ट्रांसफॉर्मेशन।
तो मेरे पास अभी पंद्रह मिनट और है, तो मैं चाहूंगा कोई कोई क्वेश्चन अभी मेरे से आप पूछना चाहेंगे? एनीवन?
बिल्कुल सर, आ, मैं सभी लोगों से चाहूंगा कि कोई भी क्वेश्चंस हैं आज से रिलेटेड तो प्लीज़ अपने आप को अनम्यूट करके सबसे पहले अपना हैंड रेज करें ताकि आपको अनम्यूट कर दिया जाए। आप सभी लोग क्वेश्चंस पूछ सकते हैं। सर सबसे पहले तो आ, मैं ये बोलना चाहूँगा, अमेजिंग सेशन, बहुत ही आपने महत्वपूर्ण जानकारी दी बिलीफ सिस्टम से रिलेटेड।
आशीष जी मेरा एक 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 स्लाइड और है।
अच्छा अच्छा ठीक है सर।
अच्छा, और ये आपको मूड बन रहा है बिल्कुल उसको समराइज करने का, तो फिर मैं बोलूंगा ठीक है उसको अगली बार कर लेंगे। तो अच्छा ठीक है, सो मैं आपको फिर शेयर करता हूं उसी स्लाइड को जहां पर हम थे।
नहीं नहीं सर प्लीज।
ये दिख रहा है आशीष जी?
हाँ हाँ जी।
अच्छा, अब देखिए बिजनेस ट्रांसफॉर्मेशन के लिए कृपया करके मुझे केवल तीन मिनट आप ध्यान से सुनिए, और ये तीन मिनट में वो सब होगा जो पिछले बहुत सारे मिनट में नहीं हुआ। नंबर वन, ये ट्रांसफॉर्मेशन एक माइंडसेट है। जब आप बिजनेस करते हैं तो उस बिजनेस के पर पीछे एक पर्पस और वर्दी गोल नहीं है तो वो केवल एक एक्टिविटी होगी। पर्पस, उस बिजनेस से आप पानी बना रहे हैं तो क्यों बना रहे हैं, तेल बना रहे हैं तो क्यों बना रहे हैं, आप दवाई बना रहे हैं तो क्यों बना रहे हैं, पर्पस। एंड दूसरा most important thing is worthy goal. Worthy goal का मतलब यह है, वर्दी गोल मैंने लिया है हनुमान जी से। देखिए हनुमान जी का गोल क्या था? भगवती मैया का सर्च करना, और किसने दिया? भगवान ने दिया। अगर आपको अपने काम के लिए खुद भगवान चुने और आपका गोल हो भगवती को ढूंढना, तो इससे ज्यादा वर्दी गोल क्या होगा? इसके लिए आप क्या लगा सकते हैं, अल्टीमेटली क्या लगा सकते हैं? तो अगर ऐसा गोल हो तो कोई भी खुशी खुशी कुछ भी लगा देगा, और वही हनुमान जी ने लगाया। अगर आप देखें तो सारी दुनिया भगवान को पूछती है कि मुझे ये मिल जाए, और यहां भगवान जी हनुमान जी से बोल रहे हैं कि मुझे ये दे दो। तो जब आपके जीवन का कुछ गोल ऐसा हो जाए तो रास्ते में खा जाऊंगी पी जाऊंगी कुछ मैटर नहीं करती। तो फिर आपकी जितनी भी जो प्रॉब्लम्स हैं आपको लगता है कि यस मुझे सॉल्व करने में मजा आया। लेकिन आप अपने आप से पूछिए, अगर आप वर्दी गोल के लिए कुछ प्रॉब्लम सॉल्व करते हैं तो आपको लगेगा yes I solve this. Otherwise फालतू फालतू चीजों को भी तो सॉल्व करने में टाइम लगेगा।
तो find a worthy goal in your life, purposeful business in your life, worthy goal for your life. जब हनुमान जी के पास वर्दी गोल है तो जब वो नाग माता ने उनको पूछा तो बोलता है हनुमान जी आपके अंदर ये चार क्वालिटीज है, और जिसके अंदर ये चार क्वालिटीज है ना उनको कोई भी रोक नहीं सकता है। नंबर वन, बुद्धि, आपके अंदर इंटेलेक्चुअल पावर है, ठीक है, आपके अंदर कॉमन सेंस है कि कब किसी से प्रणाम से काम चलना है और कब किसी को ठोकना है। फिर तीसरा, आपके पास एक करेज है, ठीक है, और आपके पास एनर्जी है। तो इन वैल्यूज जिनके पास होंगी वो कभी भी किसी भी बिजनेस में सफल होगा। एक्सेप्ट चेंज फ्रेंड्स, ये हमारा जो ब्रेन है ये हार्ड वायर होता है, हार्ड वायर। ज्यादा साल हमने क्या किया, जॉब किया, जॉब करने के बाद इंटरप्रेन्योरशिप शुरू करी, बिजनेस शुरू करी, तो हर चीज में ये आता है ओए होए नौकर तो हम कमाल के हैं, लेकिन इंटरप्रेन्योर उसके लिए तो हमारा दिमाग मानता ही नहीं है। तो आपके पास बहुत सारा पैसा होगा, लेकिन आप इंटरप्रेन्योरशिप में शायद वो पैसा इन्वेस्ट नहीं करना क्योंकि आपका वो बिलीफ नहीं है। तो चेंज दैट बिलीफ, बिकॉज ये जो माइंड है आपका ये हार्ड वायर है किसी चेंज के लिए, किसी चेंज को एक्सेप्ट नहीं करता है। And remove escape buttons and implement ideas to action. अगर आपने एस्केप बटन हटा दिए तो प्रमोद जी, आशीष जी, सचिन जी, मैं आपको और मेरे दोस्त जो मुझे सब सुन रहे हैं, मैं आपको गारंटी कर सकता हूं। देखिए, मैंने अपनी कैपेसिटी में हजारों ट्रांसफॉर्मेशन तो खुद विटनेस किए और मैं उनका हिस्सा भी रहा हूं। एस्केप बटन्स क्या है? अरे वो ना, वो कोरोना आ गया था, बर्थडे आ गया था, आपको तो पता है ना, शादी आ गई थी, तो ये सब एस्केप बटन्स है। जो जो चीज आप बना सकते हैं ना, जहां पे आप इंटेलिजेंस यूज करते हो, वो एस्केप बटन्स हैं। A intelligent person, Sachin ji, intelligent person की परिभाषा ये है, the person who can give the best excuse for his failures is the most intelligent. एक जो बुद्धिमान आदमी है वो अपनी असफलताओं के लिए गजब का एक्सक्यूज देगा, और जो स्मार्ट आदमी है वो उनको मैनेज करेगा। तो किसी भी तरह से जब आपको कोई काम मिला है तो कर देना स्मार्टनेस है, और उसके लिए एक्सक्यूज देना आपकी इंटेलिजेंस है। तो इस ब्रेन को हम वो गोल गोल घुमाने में लगाते रहते हैं। तो remove escape buttons and implement ideas to action. अगर कितने भी आपके, कितने भी आपके उत्कृष्ट आइडियाज है, अगर आप उनके ऊपर इंप्लीमेंटेशन नहीं करेंगे, आप एक्शन नहीं लेंगे, तो आइडियाज कुछ नहीं करेंगे। They won't take you anywhere. Great ideas will not take you anywhere until you implement them.
तो मेरे ख्याल से पांच मिनट बचते हैं और बहुत शिद्दत से आपने मुझे मौका दिया, सुना, और मुझे इस मंच पर आकर हमेशा ही बहुत अच्छा लगता है कि देखिए, क्योंकि मुझे ये भी पता है कि इस मंच।